Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, कई बार क्या होता है, डॉग की बॉडी के ऊपर किसी तरह का कोई वुंड हो जाता है, यानी एक घाव हो जाता है चोट लगने की वजह से। अगर मेरे प्यारे दोस्तों वो जो घाव है वो भरता नहीं है तो उसके पीछे मेन रीजन ये हो सकता है कि उस घाव के अंदर मैगट की फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो गई है, यानी जिसका मतलब उसके अंदर maggots की फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो गई, यानी maggots बनने स्टार्ट हो गए हैं या maggots आने स्टार्ट हो गए हैं। तो बेसिकली अगर हम नॉर्मली नेक्ड आई से देखेंगे तो हमको वो नजर नहीं आएंगे, लेकिन हम बिल्कुल ही बारीकी से ऑब्जर्वेशन लेंगे तो हमको वो बिल्कुल ही आपको नजर आएंगे वाइट वाइट कलर के, और आपको वहां पे लार्वा सा नजर आएगा। तो बेसिकली वो होते हैं maggots, और वही एक रीजन होता है आपके डॉग के घाव नहीं भरते। अगर मेरे प्यारे दोस्तों आप एक स्ट्रीट डॉग लवर हो, आप एक स्ट्रीट dogs की हेल्प करना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। बिकॉज अगर आप एक स्ट्रीट डॉग को बचाने का काम करोगे तो वो इस दुनिया का सबसे बड़ा पुण्य का काम होगा। तो सभी प्रोसीजर को आपको एंड तक देखना है, ठीक है, और अच्छे से मुझे सारी बातें सुननी है मेरी, जो भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है, और जो भी मैं मेडिसिन आपको शो करूंगा आपको उसका यूजेस करना है एक प्रॉपर एक वे से, ठीक है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो क्या करना है, जिस भी पार्ट पे घाव हुआ है आपको वहां पे हेयर क्लिपिंग करना है। हेयर क्लिपिंग मतलब एक तो आप एक सबसे पहले काम करना है, हेयर को ट्रिम कर देना, यानी जो उसके आसपास का जो हेयर है उसको ट्रिम कर देना और यानी उसको क्लिप कर देना, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, जो बीटाडीन जो होता है जिसके अंदर पोविडीन आयोडीन होता है, आपको उससे अपने डॉग को क्लीन करना है। डॉग को क्लीन मतलब जो डॉग का जो घाव है ना उसको क्लीन करना है। आप उसको क्लीन कैसे करोगे, आप एक कॉटन ले लेना, कॉटन के अंदर वो लगा के पोविडीन आयोडीन, फिर आपको अच्छे से घाव के ऊपर उसको अच्छे से क्लीन आउट कर देना है। तो आपको ये सेकंड नंबर पे प्रोसीजर आपको ये फॉलो करना है, और आपको इसमें सस्पेंशन का यूज करना है, ऑइंटमेंट का यूज नहीं करना। ऑइंटमेंट क्या होता है, वो थोड़ा सा विस्कस होता है, जैसे हम घर पे वैसलीन वगैरह लगाते हैं ना, मॉइस्चराइजर वगैरह, वो थोड़े से क्या होते हैं, थोड़े विस्कस होते हैं, यानी क्रीमिश होते हैं। लेकिन जो सॉल्यूशन जो होता है वो लिक्विड होता है, जैसे पानी की तरह, और उसका कलर बहुत ज़्यादा आपको रेड रेड सा भी नजर आएगा या मैरून कलर का नजर आएगा, वो हमारा पोविडीन आयोडीन होता है। तो उसको आपको अप्लाई करना और अच्छे से वहां पे क्लीन करना है। फिर आपको एक एंटी जो मैगट जो स्प्रे आते हैं ना मार्केट में, जो कि इंटास कंपनी का बेस्ट प्रोडक्टेड है, यानी बेस्ट रिजल्ट है, वो कौन सा प्रोडक्ट है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, इंटास का डी मैक्स स्प्रे। ये होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको क्या करना है, जैसे ही आप उसको क्लीन कर दोगे तो आपको स्प्रे कर देना है घाव के ऊपर, ताकि वहां पे maggots वगैरह हैं वो मर जाएं। अब जैसे ही वो अप्लाई कर दोगे तो आपको ये नजर आएगा, वहां से क-, अगर ज्यादा maggots है तो maggots बाहर निकलते हुए नजर आएंगे, यानी वो मर मर के बाहर निकलेंगे। तो आपको क्या करना है, कोई एक फोर्सेप्स की हेल्प से उसको बाहर निकाल देना है, यानी उस घाव को क्लीन कर देना है। आपको ये जो प्रोसीजर है 3 से 5 दिन तक फॉलो करना है, ठीक है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे ही आप ये कर लोगे आपको क्या करना है फिर उसके बाद में जैसे ही आप ये क्लीनिंग की प्रोसेस कर रहे हो तो आपको साथ में एक एंटीबायोटिक चलानी है ताकि बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह ना हो, अगर हो रहा है तो उसको ठीक हो जाए, ठीक है। जैसे एंटीबायोटिक सबसे बेस्ट रहती है सिफेलेक्सिन वाली, जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। इसकी डोज रेट मेरे प्यारे दोस्तों आप अपने वेटनरी डॉक्टर की कंसल्टेशन से ही लेना, ठीक है। मैं आपको एक सोल्यूशन आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप ये सिफेलेक्सिन जो है यूज कर सकते हो एंटीबायोटिक के तौर पर, बड़ा ही अच्छा रिजल्ट है। और सेकंड नंबर पर आपको देनी है एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन, जिसको हम बेसिकली नसेड्स बोलते हैं ना, non steroidal anti inflammatory drug. वो कौन सी है? मेटाफ्लेम के नाम से मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाती है, आपको ये देना है, ठीक है। और डोज रेट आप एक बार कंफर्म कर लेना अपने डॉग की बॉडी वेट के हिसाब से। आपको डोज रेट हम यहाँ पे नहीं बता सकते, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों एक अप्रोक्सीमेशन हम दे सकते हैं। अगर आपके डॉग का बॉडी वेट टेन के जी है तो मेरे प्यारे दोस्तों आप अपने डॉग को वन टैबलेट दे सकते हो दिन में एक बार, ठीक है। और साथ में ये प्रोसेस को आप फॉलो करते रहो। और अगर गाइज आपका दिल बड़ा है, आप चाहते हो स्ट्रीट डॉग की हेल्प करना, तो प्लीज इस छोटे से प्रोसेस से ज़रूर हेल्प करना। बिकॉज मेरे प्यारे दोस्तों जो स्ट्रीट डॉग जो होते हैं ना, उनके अंदर अगर कोई घाव हो जाता है तो घाव के पीछे रीज़न यही होता है कि उनमें maggots हो जाते हैं, क्योंकि वो अंदर ही अंदर उसको खोखला बना देते हैं और वो घाव हो जाता है बड़ा, यानी वो छोटा सा पोर होगा और जैसे ही maggots उसको खाएंगे ना तो वो बड़ा सा पोर बन जाएगा और आपको वो देखने में भी भद्दा लगेगा। तो प्लीज़ एक हाथ जोड़ के यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी प्यार वाली भावना आती है इन स्ट्रीट dogs के लिए तो प्लीज़ इस प्रोसेस को ज़रूर फॉलो करना और उनकी जान को भी आप बचा सकते हो, ठीक है। तो थैंक यू सो मच मेरे प्यारे दोस्तों, आपने इस वीडियो को एंड तक देखा और आई थिंक सभी पॉइंट्स आपको क्लियर भी हो गए होंगे। लेकिन अगर फिर भी अगर कोई डाउट है आपके माइंड में तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। अगर आपको वहां पर रिप्लाई नहीं मिलता तो मुझे मेरी Instagram आईडी पे आके मैसेज करना, वहां पे मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों मैं अभी आपसे विदा चाहता हूं। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।